नमस्कार प्यारे दोस्तों, एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। और स्क्रीन पे देख के आप समझ ही गए हैं कि द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ एक बार फिर हम आ गए हैं आज, और जो की है केंद्रीय विद्यालय समिति द्वारा आयोजित old question paper 2018। यस फ्रेंड्स, केंद्रीय विद्यालय संगठन 2018 old question paper यानी कि Physical and Health Education का जो 2018 का पुराना प्रश्न पत्र है वो आज की इस वीडियो में हमने आपके लिए शामिल किया है दोस्तों। और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बाकी सभी जो एग्जाम्स आप देते हैं, चाहे वो यूपी टीजीटी का हो या फिर नवोदय विद्यालय का हो या फिर DSSSB, तो उन सबसे जो अच्छा और स्टैंडर्ड लेवल है वो है केंद्रीय विद्यालय संगठन का, ये हम आपको बता दें। और नो डाउट आपको बहुत अच्छे क्वेश्चंस की सीरीज इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगी, तो वीडियो को पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करने के लिए ही ये सारे वीडियोस इन दिनों आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं दोस्तों। तो ये old question paper ही आपको सिलेक्शन जरूर दिलाएंगे। लगातार इन old question paper की सीरीज को आप पढ़ते रहिए, रिविजन करते रहिए और मेहनत करते रहिए, तब तक सफलता मिल नहीं जाती जब तक। तो मैं आपकी होस्ट डॉक्टर Seema Tiwari शुरू करती हूँ क्वेश्चन नंबर वन के साथ। Question number one is asking that कि कोहन का मानना है कि अभिप्रेरित करने के लिए सही प्रदान करना आवश्यक है। Means Kohn suggested that to motivate, यानी किसी को मोटिवेट करना है तो it is necessary to provide the right, तो उसे क्या प्रोवाइड किया जाना जरूरी होता है। And the correct answer is environment. जी हाँ दोस्तों, परिवेश, यानी कि जिस तरह का एनवायरमेंट होता है हमारे चारों ओर जो चीजें चल रही होती हैं वो हमें सबसे ज्यादा अभिप्रेरित करती हैं, मोटिवेट करती हैं कुछ भी काम करने के लिए। तो this is correct answer. Next question, stomach secretes which of the following gastric juices, यानी कि अमाशय स्टमक के द्वारा निम्न में से कौन से जूसेस का सिक्रीशन किया जाता है। And the correct answer is option number C, means first and correct, means HCl and pepsin का सिक्रीशन होता है स्टमक के थ्रू, आपको पता है। और ये दोनों ही, ये सभी जूसेस जो भी सिक्रीट होते हैं तो वो डाइजेशन की प्रोसेस में मेन रोल प्ले करते हैं। Next, who proposed that achievement, affiliation and power are three important needs that explain motivation, यानी कि किसने बताया था कि अचीवमेंट, एफिलिएशन और पावर जो होते हैं ये तीन मुख्य जरूरतें होती हैं मोटिवेशन की। या किसका मानना है कि उपलब्धि, संबंधन तथा शक्ति, ये तीन अभिप्रेरण की व्याख्या करने हेतु महत्वपूर्ण आवश्यकताएं हैं। And the correct answer option number B, means McClelland is correct answer. Next question is asking कि the ring of muscle that allows material to enter the stomach is known as, यानी कि अमाशय में पदार्थ के प्रवेश की अनुमति देने वाले पेशी वलय, यानी उस लेयर को, मसल की जो लेयर होती है मस्कुलर लेयर को क्या नाम देते हैं या क्या कहा जाता है, और इसे जाना जाता है कार्डियक स्फिंक्टर के नाम से। तो दोस्तों हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में क्वेश्चन पेपर हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। Which of the following is not the principle of sports training, निम्नलिखित में से कौन सा खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं है? ऑप्शन नंबर सी, सबसे पहले तो आप देखिए कि नहीं पूछा गया है, and the correct answer is option number 3, that is अभिप्रेरण का सिद्धांत means principle of motivation is not the principle of sports training. Next question is asking that achievement motivation is defined as, यानी कि उपलब्धि अभिप्रेरणा को किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है, and the correct answer option number 1, sports persons predisposition to approach और अवॉइड अ कॉम्पिटिटिव सिचुएशन, यानी कि किसी खिलाड़ी की जो पूर्वानुकूलता यानी कि पूर्व स्थिति के बारे में बताया जाता है जिसमें उसे स्पर्धात्मक स्थिति में, में पहुंचने अथवा उससे दूर रहने की जो उसकी जो प्री डिस्पोजिशन होती है या पूर्वानुकूलता होती है किसी खिलाड़ी की, उसके बारे में बताया जाता है। This is achievement motivation, किसी स्पर्धात्मक स्थिति में पहुंचने अथवा उससे दूर रहने हेतु खिलाड़ी की पूर्वानुकूलता को उपलब्धि अभिप्रेरण के नाम से जाना जाता है दोस्तों। Next question, the official lakes constructed usually of earthquake or masonry in which large quantities of surface water is stored is termed as, यानी कि सामान्यतः मिट्टी कार्य अथवा राजगिरी से निर्मित कृत्रिम झीलों की बात की जा रही है जिसमें काफी मात्रा में भूपृष्ठ जल मतलब कि सरफेस वाटर जो होता है जमा रहता है, तो उसे किस नाम से जाना जाता है? And the correct answer option number B, इसे इम्पाउंडिंग रिजर्वायर्स के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हॉकी बॉल का वजन और व्यास कितना होता है? The correct answer option number B, 156 to 163 gram weight होता है और 71.3 से 74.8 यानी कि 72 टू 75 जो होता है mm इसका डायमीटर होता है। Next question is asking that looking good, feeling good and living longer can be achieved through, यानी कि अच्छे लगना, अच्छा फील करना, अच्छे अच्छे लगना मीन्स अच्छे दिखना, अच्छा फील करना यानी कि पॉजिटिव रहना, एंड लिविंग लॉन्गर, और ज़्यादा समय तक के लिए आप जी सकते हैं और अपनी उम्र बढ़ा सकते हैं। तो ये सब किसके थ्रू अचीव किया जा सकता है? और ये सारी जो अच्छी चीज़ें हैं वो आपको अपने जीवन में सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ दिला सकती है, वो है रेगुलर एक्सरसाइज। तो आप सभी को अपने लिए टाइम ज़रूर निकालना है। अगर आप अगर आप, आप भी ये सारी चीज़ें चाहते हैं, means looking good, feeling good and living longer. So let's move to next question now कि if immersed in a group that gives a person a sense of anonymity, a person could, यानी कि यदि कोई व्यक्ति किसी समूह में इतना तल्लीन हो जाता है कि वह गुमनाम सा हो जाता है, तो वह व्यक्ति, तो बता, पूछा जा रहा है कि वह व्यक्ति क्या है, कैसा है यहाँ पे। And the correct answer is option number C, यानी कि निवैक्तिकरण के कारण अंतर्बाधा प्रवर्तित करता है, means unleash inhibitions because of de-individualization. This is correct answer. Now the next question is asking that Sport Authority of India, भारतीय खेल प्राधिकरण यानी साई की स्थापना कब की गई थी? And the correct answer 25th January 1984. Now the next question is asking that सतत प्रशिक्षण यानी सी, यानी कि कंटिन्यूअस ट्रेनिंग से क्या तात्पर्य है? तो continuous training means number 1 involves training at a low और medium intensity for a long period of time, यानी कि लंबी कालावधि के लिए निम्न या मध्यम तीव्रता पर प्रशिक्षण को सतत प्रशिक्षण के रूप में जाना जाता है। Next question, Baron Pierre de Coubertin founded International Olympic Committee, यानी कि सीधे सीधे पूछा जा रहा है कि आईओसी की स्थापना बैरन पियरे दी कुबर्टिन जी के द्वारा कब की गई थी? तो 1894, 23 June 1894 is correct answer. Now the next question, एक अस्थि के एक छोर से दूसरे को जोड़ने वाले संयोजी ऊतक को, ऊतक की, ऊतक की तंतुमय पट्टी यानी कि लिगामेंट में तनाव आ जाए तो इस स्थिति को क्या कहते हैं? And question is asking that a condition of stretch और टीयर ऑफ अ लिगामेंट, यानी कि ए-, एक अस्थि से दूसरे अस्थि को जो जोड़ने वाला कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसे हम लिगामेंट कहते हैं दोस्तों, आपको पता है, ओके। तो अगर इस लिगामेंट में जो है प्रॉब्लम हो जाए या इंजरी हो जाए, एक प्रकार का कनेक्टिव टिश्यू है, तो इसे क्या कहते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है सीधे सीधे। और आप समझ ही गए होंगे लिगामेंट इंजरी मीन्स स्प्रेन, यानी कि इसे मोच के नाम से जाना जाता है। Now the next question that a condition where the end of the bone is forced out of its normal position.
यानी वह स्थिति जिसमें किसी जोड़ में अस्थि के छोर को इसके सामान्य स्थान से हटाने के लिए बाध्य होना पड़ता है। यानी कि सिंपली कहा जा रहा है कि जो एक बोन होती है वो अपने स्थान से डिसलोकेट हो जाती है, पोजीशन से हट जाती है, तो क्या होता है, इसे क्या कहते हैं? और करेक्ट आंसर आपने गेस ही कर लिया होगा, it is known as dislocation of the bone. Next question is asking that a disease transmission which embraces a variety of mechanisms including the traditional 5FS is termed as, यानी कि वह संक्रमण जिसमें पांच F सहित मैकेनिज्म के प्रकार का को फॉलो किया जाता है, 5F के थ्रू जो है इसमें जो है ट्रांसमिशन होता है या संक्रमण होता है या 5F का ख्याल रखा जाता है, तो वो किस प्रकार का ट्रांसमिशन है? It is known as indirect transmission, यानी कि अप्रत्यक्ष संक्रमण के रूप में इसे जाना जाता है। Now the next question, a condition in which a condition in which a twist, pull और टीयर ऑफ अ मसल, और जहां कहीं भी बात की जाए दोस्तों मसल या टेंडन की इंजरी के बारे में, पुलिंग के बारे में, टीयरिंग के बारे में, ट्विस्टिंग के बारे में, तो सीधे सीधे आपको आंसर टिक करना है strain. There is no doubt कि इसका आंसर जो है वो सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेन यानी कि खिंचाव होगा। ओके, और, और जो टेंडन होते हैं वो क्या होते हैं, जो एक बोन को जो मसल से कनेक्ट करते हैं उन कनेक्टिव टिश्यूज को हम बोलते हैं टेंडन, और टेंडन की इंजरी को हम बोलते हैं स्ट्रेन। तो ये तो आपको याद ही होना चाहिए, मालूम ही होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए कि a well digged in a well digged in a hole in the water bearing stratum, यानी कि किसी जलधारी स्तर में किसी कुंड में खोदा गया कुआं। ओके, तो इसे किस नाम से जाना जाता है? Then it is known as option number C, बावली, यानी कि स्टेप वेल, स्टेप वेल के रूप में इसे जाना जाता है। Next question, which of the following are correct? तो पहले हम आपको देते हैं एक मिनट का समय दोस्तों, आप इन सभी स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़िए। ओके, आप ध्यान से पढ़िए क्या क्या स्टेटमेंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं, हम भी आपको बताते हुए चल रहे हैं। तो देखिए क्या है नंबर वन पे कि डिस्कस थ्रो का जो सेक्टर एंगल होता है वो होता है 34.92 degree. Okay, then after that आपको बता दें यहाँ पे कि जो मेन के लिए जो डिस्कस का डायमीटर होता है वो होता है 22 सेंटीमीटर, और जो यहाँ पे फिफ्थ नंबर में दिया है कि महिला जेवलिन की जो लेंथ होती है वो होती है 220 टू 230 सेंटीमीटर, यानी कि 2.2 से 2.3 मीटर। तो आपने तो आपने देख ही लिया है और आपको मालूम ही चल गया है कि हम आपको बता रहे हैं करेक्ट आंसर। क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन से सही है, तो सिर्फ और सिर्फ करेक्ट स्टेटमेंट्स ही हमने यहाँ पे पढ़े हैं और आपने भी करेक्ट आंसर गेस ही कर लिया है दोस्तों।
Option number B is correct here. और ये तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल सही है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि when muscle exert force while lengthening this movement is known as, यानी कि जब मसल के द्वारा फोर्स लगाया जाता है और उसकी जो लंबाई होती है वो बढ़ जाती है। लेंथनिंग मीन्स कि मसल की लंबाई बढ़ने की बात यहाँ पे की जा रही है दोस्तों, और जहाँ कहीं भी मसल की लंबाई बढ़ती है तो उसे हम जानते हैं इसेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में, जो कि आइसोटोनिक कॉन्ट्रैक्शन का एक प्रकार होता है। और दूसरा होता है कंसेंट्रिक, यानी कि मसल की जो लेंथ है उसमें कमी हो जाना, उसकी लंबाई जो है वो कम हो जाना या मसल की लेंथ छोटी हो जाना, ये कहलाता है कंसेंट्रिक। और ये दोनों ही आइसोटोनिक कॉन्ट्रैक्शन के टाइप में शामिल किए जाते हैं। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, that which one is not the part of ethical guideline for the sports psychologist, यानी कि निम्नलिखित में से कौन खेल मनोवैज्ञानिक के लिए नैतिक दिशा निर्देशों की मांग में शामिल नहीं है। और करेक्ट आंसर खेल खेल मनोविज्ञान में स्नातकोत्तर की उपाधि यानी कि post graduation in sports psychology जो है वो एक एथिकल गाइडलाइंस में स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट के लिए शामिल नहीं किया जाता। इसके अलावा देखिए सक्षमता, ईमानदारी एवं व्यावसायिक तथा वैज्ञानिक उत्तरदायित्व जो होते हैं वो मनोवैज्ञानिक के लिए नैतिक दिशा निर्देशों में शामिल किए जाते हैं। Okay, next question, carrot and stick approach under principles of health education means, यानी कि स्वास्थ्य शिक्षा के अंतर्गत जो कैरेट एवं स्टिक है यानी कि पुरस्कार और दंड उपागम का क्या अर्थ है ये आपको बताना है दोस्तों। And the correct answer option number A means किसी घोड़े के सामने एक गाजर लटकाना तथा पीछे से मारना, ये होता है कैरेट एंड स्टिक यानी कि पुरस्कार एवं दंड का नियम। To hang a carrot in front of horse and hit hit it in the rear is known as carrot and stick. और एग्जाम्पल और पुरस्कार और दंड का नियम। Okay, next question, which of the following is not an example of group influence on an individual? कौन सा जो है वो किसी व्यक्ति पर समूह के प्रभाव का उदाहरण नहीं है? And the correct answer option number A, अल्पसंख्यक प्रभाव, माइनॉरिटी इन्फ्लुएंस जो होता है वो किसी व्यक्ति पर समूह के प्रभाव का उदाहरण नहीं है। It means de individualisation, social loafing and social facilitation are the examples of group influence on an individual. Next question, the, these are the steps that lead to the attainment of goal, यानी कि लक्ष्य प्राप्ति के लिए जिन चरणों से गुजरना पड़ता है उनमें कौन से कथन शामिल हैं? Option number A is correct here. उद्देश्य सबसे पहला जो होता है वो है objectives. Next, the process of storing energy by forming ATP from other chemical sources is also known as, means option number D is correct here, फॉस्फोरिलीकरण, यानी कि अन्य रासायनिक स्रोतों से, केमिकल से एटीपी का निर्माण करना क्या कहलाता है? तो इसे फॉस्फोराइलेशन, फॉस्फोरिलेशन कहते हैं दोस्तों, आपको पता है। Next, a fracture where the broken ends of both the bones drive into one another. And the correct answer बताइए क्या होगा? वह वह भंग यानी कि फ्रैक्चर जिसमें दोनों अस्थियों के जो एंड होते हैं वो एक दूसरे से टकराते हैं, इसे किस प्रकार के फ्रैक्चर में इंक्लूड किया जाता है? And the correct answer option number D, इसे इंपैक्टेड फ्रैक्चर के रूप में जाना जाता है। Now the next question that वर्ष 2018 के एशियाई खेलों में किसने पुरुषों के ट्रिपल जंप में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था? And the correct answer option number one, Arpinder Singh is correct answer. Next, involvement of people of the community in projects to solve their own problems, means लोगों की अपनी समस्याएं सुलझाने के लिए सामुदायिक परियोजना में उन्हें शामिल किया जाना क्या कहलाता है? एंड it is known as सामुदायिक भागीदारी, मींस कम्युनिटी पार्टिसिपेशन। नेक्स्ट, अंतरराष्ट्रीय खेल मनोविज्ञान society means international society of sports psychology ISSP के पहले अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? And the correct answer option number B, F Antonelli is correct answer. Next question, 5 to 10 minutes of slow walking, low level exercise combined with stretching is known as, and it is known as warm up. जी हाँ दोस्तों, कोई भी मेन एक्टिविटी करने से पहले या जो भी आप डेली वर्कआउट करते हैं तो सबसे पहले आप करते हैं वार्मिंग अप, ओके, उसके बाद करते हैं मेन एक्टिविटी या मेन इवेंट्स और स्किल रिलेटेड एक्टिविटीज, और लास्ट में करते हैं कूल डाउन, जिसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। कूल डाउन का मतलब होता है कि लास्ट में जो है 5 से 10 मिनट तक आप धीरे धीरे टहल सकते हैं, छोटे मोटे एक्सरसाइज कर सकते हैं सिंपल, और जो है स्ट्रेचिंग भी कर सकते हैं। तो इनको कूल डाउन कहते हैं, ताकि जो भी लैक्टिक एसिड का डिपोजिशन हुआ है आपकी मसल्स में, आपके बॉडी पार्ट्स में, तो वो जो है दूर हो सके। इसके लिए कूल डाउन या कूल डाउन या लिम्बरिंग डाउन किया जाता है। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि which one of the following are the correct about US Open tennis championship, यानी कि यूएस ओपन टेनिस चैंपियनशिप के बारे में कौन सा कथन सही है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही है, मीन्स 1 2 एंड Sixth is correct answer. It means इसकी स्थापना 1881 में की गई थी और 1881 से 1974 तक इसे ग्रास कोर्ट पर खेला जाता था दोस्तों। बट आपको बता दें कि 1974 तक तो ये ग्रास कोर्ट पे खेला जाता था, बट 78 यानी कि नेक्स्ट फोर इयर्स के बाद से 78 से आज की डेट तक ये जो है हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो this is correct here. Number 1, 2 and 6 are correct related to US Open. Let's move to next question. A fracture where both the bone and skin break and there is a danger of infection. यानी कि ऐसा फ्रैक्चर जिसमें दोनों जिसमें अस्थि तथा त्वचा दोनों टूटते हैं तथा संक्रमण का खतरा भी रहता है, तो इसे किस रूप में जाना जाता है दोस्तों? इसे सम्मिश्र यानी कि कंपाउंड फ्रैक्चर के रूप में जाना जाता है। Next, what kind of workout leads to increased muscle mass and strength? किस प्रकार के विकास के कारण वर्धित पेशी मांस तथा बल का परिणाम सामने आता है? And the correct answer option number B means बल प्रशिक्षण, strength training is correct answer. Next, maximum controlled speed is between a stimulus and the first movement of the body. It means अधिकतम अधिकतम नियंत्रणीय जो गति है, ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो है मैक्सिमम कंट्रोलेबल स्पीड is, और ये ऑप्शन नंबर वन यहाँ से शुरू हो जाता है, आपको बता दें। तो क्या होगा इसका correct answer? Option number B यहाँ पे करेक्ट आंसर है दैट अधिकतम नियंत्रणीय गति जो होती है वो शरीर के नियंत्रण खोए बिना प्रस्थान के दौरान अधिकतम गति को अधिकतम नियंत्रण गति के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। Means maximum speed during take off without losing control of the body is known as maximum controllable speed. This is correct answer. Now the next question is asking the transformational leadership style. रचन रचनांतरणात्मक नेतृत्व शैली को किस रूप में जाना जाता है? And it is known as encourages and inspires group members to go above and beyond selfish interest and do the best for the common good of the group. यानी कि समूह के सदस्यों को स्वार्थपूर्ण हितों से ऊपर उठकर समूह की आम भलाई के लिए अपना भरसक प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित तथा प्रेरित करती है जो है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप स्टाइल के बारे में ये बताया जा रहा है। Next question, in health education effort should be directed to help people to make. स्वास्थ्य शिक्षा में हमारे प्रयास इस दिशा में होना चाहिए ताकि लोगों को निम्नलिखित में सहायता मिल सके। और किस में सहायता मिल सके? Option number one, decisions and have their choices, यानी कि निर्णय करने तथा विकल्प के चयन करने में सहायता मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह बीमारी जो किसी विशिष्ट संक्रामक अभिकर्ता अथवा इसके ऊपर इसके उस वैश्विक उत्पात के कारण हुई हो जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, एक जान एक जानवर से दूसरे जानवर अथवा पर्यावरण से मनुष्य अथवा जानवर तक प्रत्यक्षता अथवा अप्रत्यक्षता प्रसारित करने में समर्थ हो जाती है, तो उसे किस रूप में जाना जाता है? And it is known as option number D, communicable disease. Simply इसमें कहा गया है इतना बढ़ा चढ़ा के कि जो जो एक से दूसरे को फैलते हैं, यानी वो कोई भी हो सकता है, रोगी व्यक्ति, जानवर या मनुष्य। तो जो इन्फेक्टेड से जो है अनइन्फेक्टेड को जब ये फैलते हैं तो इन्हें कम्युनिकेबल डिसीज के रूप में जाना जाता है। Next, the range of possible movement around a joint is known as, and all of you know, flexibility. इसे फ्लेक्सिबिलिटी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट, दाहिने आलिंद तथा दाहिने निलय means the valve between right atrium and right ventricle is known as, and the correct answer option number C, इसे ट्राइकस्पिड वॉल्व के रूप में जाना जाता है। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी बड़ी होने वाली है, लंबी होने वाली है और 50 क्वेश्चन ही हम आपको इस वीडियो में सॉल्व कराने वाले हैं, तो keep patience and keep watching. You ji you keep watching KVS 2018 question paper, old question paper. I hope आपको पसंद आ रहे हैं क्वेश्चन, तो आप पूरा पूरा और लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि although sports person sorry sports personship is difficult to exactly define, it falls within the general area of, यानी कि हालांकि स्पोर्ट स्पोर्ट पर्सनशिप को सही सही परिभाषित करना कठिन है, लेकिन फिर भी ये जो है किस क्राइटेरिया में इसे रखा जाता है, किस क्षेत्र में इसे रखा जाता है, तो this the correct answer is नैतिकता, यानी कि मोरालिटी के क्षेत्र में इसे जनरली जाना जाता है। Next, who was Olympic official mascot started in Olympics, यानी कि when was, sorry when was, यानी कि कब ओलंपिक में आधिकारिक शुभंकर की शुरुआत किस ओलंपिक में हुई थी? And the correct answer option number one, 1968 से शुरुआत की गई थी। एन एनालिटिक एक्सरसाइज इन्वॉल्व्स, यानी कि जो किसी विश्लेषी व्यायाम में क्या शामिल होते हैं, एनालिटिक एक्सरसाइज में किन चीजों को शामिल किया जाता है? And the correct answer option number D means a small group of muscles is correct answer. Next, arousal is defined as, और बताइए कि अराउजल मीन्स भाव प्रबोधन को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? And the correct answer is option number C means कार्य करने के लिए तैयारी के भिन्न भिन्न कोटि, means varying degree of readiness to performance is known as arousal. Now the next question, In the periodization cycle the duration of peak cycle should be of, नियतकालीन चक्र में चरम चक्र की अवधि होनी चाहिए। And the correct answer option number C, 4 to 6 weeks is correct answer. Now the next question, situation factor in motivation is, यानी कि अभिप्रेरणा में स्थिति परक कारक कौन सा है? एंड द करेक्ट आंसर नेतृत्व शैली means leadership style is correct answer. Now the next question is asking, only few questions are left friends, तो वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा कि देखिए क्या बोला गया है कि which of the following sports have never been absent from modern summer Olympic programmes. तो दोस्तों हमारे चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड है old question paper 2018 पार्ट 1 नाम से, उसमें ये आंसर मैंने आपको गलत बता दिया था, तो आप इसे सही कर लीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, means 1 then 2 then 4, okay, 1 2 4 1 2 4 and 6 जो है means athletics, then swimming, fencing and artistic gymnastic, इन चार इवेंट्स को आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों से ही आ, शामिल किया जा रहा है और ये कभी भी किसी भी जो है किसी ये किसी भी ओलंपिक में एब्सेंट नहीं किए गए हैं, यानी कि 1896 से इनके ये शुरुआती दौर से इनको शामिल कर लिया गया था फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक से, और फिर अभी तक जो भी इवेंट हुए हैं, जितने भी आ, हो चुके हैं एडिशंस, तो उन सब में इन्हें शामिल किया गया था इन गेम्स को। ओके, तो option number C is correct here. Next question is asking that which of the following are correct about decathlon. Again देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि डेकाथलॉन के संबंध में कौन से कथन यहाँ पे सही है और सही मिलान हम आपको बता देते हैं। Option number C 1 and 3, 1 and 3 is correct answer. It means जो लंबी कूद होती है वो पहले दिन की दूसरी प्रतियोगिता होती है, ये बिल्कुल सही है। ओके, और थर्ड नंबर 110 मीटर हर्डल रेस दूसरे दिन की पहली प्रतियोगिता होती है दोस्तों, ये भी बिल्कुल सही कथन है। तो आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि डेकाथलॉन के फर्स्ट एंड सेकेंड डे जो इवेंट्स पांच पांच आयोजित किए जाते हैं उन, वो क्या है और उनका सीक्वेंस क्या है। तो this is your homework question. Move करते हैं हम third last question of the question paper की ओर कि in the skeletal muscle the connective tissue sheath surrounds each fasciculus is known as, यानी कि कंकाली पेशी में यानी स्केलेटल मसल में प्रत्येक फैसिकुलस के चारों ओर जो शीथ पाई जाती है कनेक्टिव टिश्यूज की, उसे किस रूप में जाना जाता है? And it is known as perimysium is correct answer. Now the second last question of the series, mental coach is also known as, और मानसिक कोच के रूप में किसे जाना जाता है? Option number D, Educational sports psychologist means शैक्षिक खेल मनोवैज्ञानिक को मेंटल कोच के रूप में जाना जाता है। Now the last question of the series is on the screen कि ओवरलोड निम्न में से क्या है। तो ओवरलोड क्या होता है, आप इन सभी ऑप्शंस को पढ़ लीजिए और इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा दोस्तों। नेक्स्ट 51 टू 100 क्वेश्चंस हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जरूर कराएंगे, अगले ही वीडियो में हम आपको सॉल्व कराएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सभी स्टडीज ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा ताकि हम आपके लिए नेक्स्ट पार्ट लेके आ सकें और 51 टू 100 क्वेश्चन सॉल्व करा सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, have a nice day.